जेहिंगा इसके से हैं आप लोग आश्रवरति हूं कि आप लोग बहुत अश्य होंगे मैं लगों की आप लोगों का अपने योटूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत करती हूं दोस्तों बहुत साइर लोगों कमेंट आ रहा था कि मैं गेट पास पे एक वीडियो बनाई कि गेट पास क्या होता है और इसका यूज क्या होता है और यह आपको कब मिलता है कितना मेहनत करने के बाद अपको गेट पास मिलता है इस वीडियो मैं आपको बताऊंगी तो वीडियो आपको देखना है पूरा पैसेंस रखके पूरा वीडियो देखना और हां मेरे चैनल जिस् latest channel और आप स्बिस्टें मेरे चैनल को शब्सक्राइब करके Хart तो इतकी दोगे पर एड़ते दीन के बाती एमिंट कर देगा फीजिकल को और आपचाओगे गरदै भाग फीजिकल करने के लिए तो बहुत साई लोग कमेंट किरते हैं कि बिहार पुलिस के एक्जाम सेंटर कहां पड़ता है तो बिहार में ही इसका एक्जाम सेंटर पड़ता है और आप लोग का हो सकता है कि राजधानी में दे दे जो अधर स्टेट वाले हैं उनका लेकिन जितने भी मतलब girls candidate है उनका जो center होता है वो home district पड़ता है उनका home district है उसी में exams होते हैं girls का और जितने भी boys होते हैं तो उनका कोई ठीकाना नहीं होता है उनका किसी भी district में exam center दिया आजा सकता है तो यह हो गया और लेकिन एक बात है कि आप लोग का जो दौर होगा वो गरदनी बाग में ही होगा और आज तक तो दौर वहीं पर होता आया है और आप लोग का भी दौर पटना के जो गरदनी बाग high school है तो उसी में आप लोग का physical होएगा तो आप लोग वहाँ जाओगे त आपका running होएगा और running के बाद high jump होगा फिर घोला फेक होगा उसके बाद यह height होगा height measurement फिर weight होगा फिर उसके बाद जो boys है boys candidate है उनका chest measurement होगा उसके बाद जो है ना यह सारी प्रोक्रिया हो जाती है उसके बाद आपका signature लिया जाता है और आपको ना वाँ पे gate pass दिया जा आपको gate pass इसले दिया जाता है कि आप gate pass लेके बाहर जाओगे और अपना document अंदर लेके आओगे तो जैसे कि running start होती है जैसे आप अंदर में जाओगे तो आपको मतलब कुछ भी नहीं जाने देंगे तो document तो आपका बाहर ही रहेगा किसी के पास तो मतलब जिस पे आप बह अंदर आओगे तो वही gate pass दिखा कि आपको अंदर मतलब entry मिलेगी तो फिर इसलिए gate pass दिया जाता है और इसका देखो इसका यूज होता है तो इसका यूज बस यह है कि मतलब gate pass जो है ना तो वह आपके पास एक प्रूफ के तौर पर रहता है हमेसा और फिर वह gate pass आपके हमेसा रहेगा और प्रूफ के तौर पर रहता है कि हाँ मैंने मतलब फीजिकल कॉलिफाई कर रहा था तो मुझे gate pass मिला था तो यह प्रूफ के तौर पर होता है तो आज मैं आपको gate pass भी दिखाओंगी अपना gate pass की गेट पास में क्या क्या लिखा होता है तो यह भी दिखाऊंगी तो गेट पास का यूज क्या होता है उसका यूज कुछ नहीं होता है बस उसका एक ही यूज होता है कि वो दिखाने का प्रूफ रहता है कि हम मेरे पास गेट पास है मैंने क्वालिफाई कर रहा था तो मेरे प का signe यहाँ ñ यह मेरा gate pass मैं बतातीchutz सबसे उपर में too gate pass लिखा हुआ इसमें रॉल नम्छ फार नम्छ जो भी आपका रॉल नम्छ होएगा न IT बाद Pet flexibility date लिखा हुआ है इस पे लिखा हुआ है 28 जनवरी को मेरा PET हुआ था तो मैंने वीडियो में भी बताय था और PET शिफ्ट लिखा रहता है 28 फरवरी 28 फ शिफ्ट में मेरा हुआ था 28 तारीके F शिफ्ट में मेरा PET हुआ था तो देखो आप जब एक्जाम देते हो ना यह फीजिकल का चुट होगे ना आपको कर चांप और issडाले गाथ करना ना ट शिफ्ट नेते है तो शिफ्ट डाया हो इसलीफत भाध था यह लिख इना subject देख रहता है यह जदीच सारे candidate एक दिनपहें जाएंगे रगörtर तो फिर मतलब शिबरे गेधर्रिंग हो जाएगा तो फिर तो इसलिए shift बना रहता है आपके admit card पर भी shift बना लिखा होगा और उस shift में आपका यह दौर होएगा उस shift में जितने भी बच्छे होंगे तो उनके साथ आपको दौराया जाएगा मैक्सिमन तो 30 ही रहता है मेरे टाइम तो कुरोना का टाइम चल रहता है तो 30 कंडिड़ेट को एक साथ दौराया गया था और पता नहीं अब इस बार क्या होगा इस बार भी 30 ही दौराया जाएगे तो PT shift रहता है देखो इस पर shift लिखा हुआ है पीटी सिफ्ट है ना तो यह पीटी सिफ्ट भी लिखा रहता है तो इससे आपको बहुता सहूलीत मिलेगी कोई दिक्कत नहीं होगा बस हाँ पता है इस गेट पास को पाने के लिए आपको काफी मेहनत करनी होगी और मेहनत करनी है और इस गेट पास तक तो ज़रूर पहु गुष्षे जाओगे अपने अपने खुवाद के नजदीक पहुंशते जाओगे इसलिए बहुत अदा महिनत करना है और महिनत करने वालों की होड लगी हुई है 21,000 seat इसमें 21,000 पर ध्यान देना बस एक seat आपको अपने नाम करना है बस आपको एक ही seat चाहिए ना आपको 21,000 से क्या मतलब है आपको बस एक seat चाहिए और उसके लिए आप मेनत करो और भाई 5 गुना लोग क्वालिफाई करेंगे एक लाक प्लस लोग क्वालिफाई करेंगे तो एक लाक में आपका नाम आना चाहिए इस बार चूक जाओगे ना तो फिर ये मौका दुबारा नहीं मिलने वाला है इसलिए आप लोग इसी इसी वेकेंसी में जान जी लगा के एक लिए रिटें एक्जाम पे फोकस करो और हाँ दूर अभी नहीं गड़नी अभी नहीं गड़नी अभी वारिष्ट काभी सेजन गिर पड़ जाओगे दूर के लिए बहुत टाइम मिलेगा आपको अभी से क्यों परिशान हो दूर के लिए अभी से रिटें पे फोकस करो और रिटें पे इतना जहम के फोकस करो ना कि रिटें नीकल जाए एक ही बार में और इसी वार आर पार हो जाना है अगली वेकेंसी का वेट नहीं गड़ बस इतना महनत करो कि इस तक आप बहुत जल्द पहो जाओ और अभी दोड़ना वड़ना नहीं अभी 22 का भी सीजन चल रहा है हाथ पर टूट जाएंगे फिर मेडिकल में दिक्कत हो जानी है और आपके पास फीजिकल का किता टाइम नी लेगा मैं बता हूँ देखो आप र जाना और दोड़ना सुरू कर देना उसी दिन से जब से आप एक्जाम दोगे उसी दिन से आप दोड़ना सुरू कर देना और तो इसलिए उतना टेंशन नहीं लेना है फीजिकल का फीजिकल जादा टफ नहीं होता है फीजिकल हमारे बश्का होता है ना बही हम जितना मेहन तो इसलिए आपको सबस्य जदा किसी चीज़ पर फोकस करनी है तो वह है रिटेन इग्जाम बस आप रिटेन इग्जाम कॉलिफाई हर जाओगे आगे कुछ नियागे सब नॉर्मल है और आपको बहुत जादा मेहनत करनी है और रिटेन कॉलिफाई करना है इस गेट पास तक कराका बैठे हो गए होंगे और आपका भी बहुत सारा डिम होगा कि हमये करूंगा वह करूंगा जॉब होने के बाद और जॉब जो हो जाते हैं तो बहुत खुसी मिलती आ यहां बहुत जादा बहुत ज्यादा सुकून की जिन्दी होती है तो इसलिए आप लोगों जादा निखिए नियुक्ता करें हुथ जादा मतलब कर संट का रिपलाइ देती हूं इतना यादा हो सकता है छे जित्ता डाइम रहता है उत्ता तरड या मैं में कमेंट का रिपलाइ भी गर देती हूं और आप लोग पास जो भी कुछ भी परिशानी हो ना कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना चैहीन चैवारत